नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों हिंदू धर्म में पौष पुत्रदा एकादशी का विशेष महत्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार पौष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पुत्रदा एकादशी मनाई जाती है। साल में 24 एकादशियाँ पड़ती हैं, जिसमें से दो को पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। पुत्रदा एकादशी श्रावण और पौष महीने में शुक्ल पक्ष में पड़ती है। दोनों ही एकादशियों का विशेष महत्व है। मान्यता है कि इस व्रत के प्रभाव से संतान की प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत संतान संबंधी परेशानियों के लिए भी किया जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि पौष पुत्रदा एकादशी जो संतान प्राप्ति और संतान संबंधी परेशानियों से दूर होने के लिए, परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए किया जाने वाला पौष पुत्रदा एकादशी के दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी देंगे कि आप उस दिन क्या करें क्या नहीं, ताकि आपको भगवान विष्णु का विशेष आशीर्वाद प्राप्त हो सके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि पौष पुत्रदा एकादशी पर क्या करना चाहिए। तो पौष पुत्रदा एकादशी से एक दिन पहले यानी दसवीं तिथि को आपको शुद्ध शाकाहारी भोजन करना चाहिए। उसमें आपको चना और मसूर की दाल नहीं खानी चाहिए, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार एकादशी के दिन इन चीज़ों का सेवन वर्जित है। साथ ही साथ प्याज, लहसुन वगैरह सारे वर्जित माने जाते हैं। तो आपको एक दिन पहले दसवीं तिथि को शुद्ध शाकाहारी भोजन करना है। दूसरी बात कि यदि आप पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत कर रहे हैं तो आपको रात के समय जागरण कर भगवान श्री हरि विष्णु का कीर्तन अवश्य करना चाहिए। पौष पुत्रदा एकादशी के दिन दीपदान को भी विशेष महत्व दिया जाता है, इसलिए इस दिन आपको दीपदान अवश्य करने चाहिए। इस दिन गाय की सेवा अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण को गाय अत्यधिक प्रिय है। पौष पुत्रदा एकादशी के दिन भगवान श्री कृष्ण के गोपाल रूप की पूजा अवश्य करनी चाहिए। ऐसा करने से आपकी संतान संबंधी सभी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। पौष पुत्रदा एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा में तुलसी का प्रयोग अवश्य करें, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु को तुलसी अत्यधिक प्रिय है। इस दिन आपको किसी गरीब छोटे बच्चों को मीठा अवश्य बांटना है। ऐसा करने से आपको उत्तम संतान की प्राप्ति होगी।
पौष पुत्रदा एकादशी के दिन किसी गरीब व्यक्ति या ब्राह्मण को अपने सामर्थ्य के अनुसार दान अवश्य देना चाहिए, क्योंकि दान दिए बिना इस व्रत का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता। इस दिन आपको भगवान श्री कृष्ण के मंदिर में जाकर उन्हें माखन और मिश्री का भोग अवश्य लगाना चाहिए। ऐसा करने से आपकी संतान के भाग्य के द्वार स्वतः ही खुल जाएंगे। तो दोस्तों, ये मैंने बताया कि इस दिन आपको क्या करनी चाहिए। अब चलिए जानते हैं कि इस दिन आपको पौष पुत्रदा एकादशी के दिन क्या नहीं करना है। सबसे पहली बात, यदि आपने पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत रखा है तो आपको दिन में बिल्कुल भी नहीं सोना चाहिए, नहीं तो आपको इस व्रत के पूर्ण फलों की प्राप्ति नहीं होगी, आप उससे वंचित रह सकते हैं। पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत संतान के लिए किया जाता है, इसलिए इस दिन किसी भी बच्चे को न मारे और न ही डांटे। इस दिन किसी भी रूप में पेड़ पौधों को तोड़ना या काटना नहीं चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको पुण्य फल समाप्त होने लगेंगे। यदि आप पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं तो आपको इस दिन झूठ भी नहीं बोलना चाहिए, ना ही किसी को अपशब्द बोलना चाहिए। पौष पुत्रदा एकादशी के दिन किसी भी जानवर को भी नहीं मारना चाहिए और न ही सताना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको भगवान विष्णु के क्रोध का भागीदार होना पड़ेगा। यदि आप पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं तो आपको इस व्रत का पारण एकादशी के अगले दिन ही करना चाहिए। इस दिन आपको किसी भी रूप में चावल नहीं खाना है। अगर आप एकादशी का व्रत ना भी कर रहे हो तो पौष पुत्रदा एकादशी या कोई भी एकादशी के दिन आपको ना ही चावल खाना चाहिए, ना ही मांसाहार का सेवन करना चाहिए और ना ही प्याज लहसुन का सेवन करना चाहिए। आपको इस दिन किसी भी गरीब व्यक्ति या ब्राह्मण का अपमान नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपको इस व्रत के पूर्ण फलों की प्राप्ति नहीं होगी। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि अगर आप पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत कर रही हैं तो आप इन बातों का ध्यान कर रखें, और अगर ना भी कर रही हो तो जो मैंने बोला कि किस चीज़ का सेवन आपको नहीं करना है, किस चीज़ का सेवन करना है, क्या करना है क्या नहीं, वो आप पौष पुत्रदा के दिन अवश्य इन बातों को ध्यान में रखें और मानें। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.